आज के दौर में ज़िंदगी का गुजारा करने के लिए ईंधन को बहुत अहम माना जाता है, जिससे पेट्रोल और डीजल के अलावा पेट्रोलियम और चारकोल के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ईंधन की खोज कब और कैसे की गई थी? और पेट्रोल की खोज इंसान पहले कैसे रोज़मर्रा के काम कैसे करते थे? अगर नहीं तो इन सवालों का जवाब जानने के लिए आपको इतिहास से कुछ सौ सत्तर साल पहले जाना होगा। ईंधन की असल शुरुआत थी सौ सत्तर साल पहले। आम लोगों की ज़िंदगी इंसानी जीवन में ईंधन की कमी एक सौ सत्तर साल पहले हुई थी, लेकिन उससे पहले भी धरती पर लाखों लोगों जीवन व्यतीत कर रहे थे। पर एक बड़ा सवाल खड़ा होता है कि डीजल और पेट्रोल की खोज के बिना अपने लोग रोज़मर्रा के काम कैसे करते थे? क्योंकि उस दौर में न तो ईंधन और न ही लाइट का था। अपनी ज़िंदगी व्यतीत करने के लिए दिन के उजाले के सहारे रहते थे, जबकि सूरज ढलने के बाद जैसे ही अंधेरा होता था, लोग अपने घरों में कैद हो जाते थे। इस दौरान घर में हल्की सी फुल्की रोशनी के लिए मछली और चिड़ियों के इस्तेमाल करते थे, जिनका पहले शिकार किया जाता था, फिर उन्हें कई कई दिनों तक सुखाया जाता था। ऐसे करते हुए मृत जीव एक अच्छे ज्वलनशील पदार्थ में तब्दील हो जाता था, जिससे आग लगातार रात तक अंधेरे को दूर करने की व्यवस्था की जाती थी। उस दौर में ज़्यादातर लोग रात के समय घरों के अंधेरे में रहते थे, जबकि खाना पकाने के दौरान चूल्हे से आने वाली रोशनी उनके लाइट के काम आती थी। वही अगर किसी इंसान को रात में ज़रूरी काम से बाहर निकलना पड़ता था तो उसके लिए कई दिन पहले ही तैयारी करनी पड़ती थी, क्योंकि पक्षी या मछली शिकार करने के बाद उसे शव को सुखाना ज़रूरी होता था, ताकि उसमें अच्छे से आग लग सके। पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के दौरान अमेरिका और यूरोप में विशेष तरह की मछली और चिड़ियों का शिकार करने में आग जलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, जबकि कुछ मछली मुँह में एक मोटा धागा लगाकर बत्ती हुई इस्तेमाल करते थे, ताकि मछली के साथ धागा और ज़्यादा लंबे समय तक जल सके। और लोहे या लकड़ी का लटकता मशाल रूम में यूज़ किया जाता था, जिसकी वजह से लोग रात को घर से बाहर निकलकर अपने ज़रूरी कामों को पूरा किया करते थे। लेकिन सत्रह शुरुआत में ईंधन का रूप बदलने लगा था, क्योंकि बढ़ती आबादी के साथ आगे की शुरुआत ज़्यादा हो गई थी। इस दौर में व्हेल की शिकार किए जाने लगे थे, क्योंकि व्हेल में मिलने वाले तेल का इस्तेमाल लैंप जलाने के लिए किया जाता था। इस काम के लिए कई छोटी बड़ी कंपनियाँ व्हेल का शिकार करती थी और फिर उसे तेल को छोटी छोटी बोतलों में भरकर भेजा करती थी, जिससे अमेरिका और काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिला करता था और उसके द्वारा बनाए जाने वाला तेल कई देशों में लैंप जलाने के लिए इस्तेमाल होता था। साल सत्रह से अट्ठारह सौ पचास तक अमेरिका व्हेल के तेल का व्यापार कर रहा था, जिससे लिए मछली में सात सौ अमेरिका जहाज़ व्हेल मछली का शिकार करने के लिए निकलते थे। हालाँकि व्हेल मछली का शिकार करने वाले दूसरे यूरोपीय देश भी समुद्र में उतरते थे, लेकिन उनकी संख्या अमेरिका के जहाज़ों के मुकाबले बहुत ही कम थी। इस बीच कुछ ऐसे लोग थे जिन्हें इतने बड़े बड़े पैमाने पर मेल में शिकार के लिए जाने आपत्ति थी, क्योंकि इससे न सिर्फ़ व्हेल की संख्या कम हो रही थी, बल्कि समुद्र में फ़ूड चेन भी बुरी तरह से प्रभावित हो रहा था। साल इंडिया पॉलिटेक्निक में कनाडा में आविष्कार एक भूविज्ञानी Abraham Pineo Gesner ने ईंधन का नया ऑप्शन खोजने का शुरू किया, ताकि घरों के लाभ को जलाने और रोशनी के लिए हुए शिकार ने किए जाने अब्राहम को कोयला कोलतरा आयल शैली का इस्तेमाल करके Kerosene Oil यानी मिट्टी का तेल बनाकर तैयार किया था, जिसे ईंधन बनाने में दिशा के क्रांति लान काम किया था। इस दिनों में इस्तेमाल करके मिट्टी का तेल बनाना आसान और कम खर्चीला था, जबकि तेल को बाज़ार में कम कीमत पर भी बेचा जा सकता था। Kerosene Oil के आवे सरकार न सिर्फ़ व्हेल के शिकार में कमी आई थी, बल्कि मध्यम और गरीब वर्ग के लोग भी मिट्टी का तेल खरीदकर घरों के लैंप जला सकते थे। अब्राहम गैस ने साल 1850 में Kerosene लाइट नाम एक कंपनी खोली और लैंप बनाने का शुरू किया, जिसमें आम लोग आसानी से Kerosene Oil के साथ लाभ नहीं खरीद सकते थे। इस कंपनी के आने व्हेल का शिकार करने तेल बनाने वाली कंपनियों का बिज़नेस डूब गया था, लेकिन इससे आम लोगों को रात के समय घर में बाहर निकलने और अपने ज़रूरत काम करने में काफ़ी आसानी हो गई थी। हालाँकि Kerosene Oil की खोज के बाद बेहतर ईंधन की तलाश जारी रही, क्योंकि इंसानों को सिर्फ़ रात के अंधेरे को दूर करने के लिए ही ईंधन की ज़रूरत नहीं थी। साल 1980 में अमेरिका के डार्टमाउथ कॉलेज में एक प्रोफेसर जॉर्ज मिशेल सामने आए, जिन्होंने अमेरिका के Pennsylvania राज्य में रिसर्च शुरू की थी। दरअसल प्रोफेसर चार्ल्स मिसाइल को कुछ गाँव वालों ने संपर्क किया था, क्योंकि उन्हें गाँव के दूरदराज इलाके में ज़मीन से एक अजीब सा चिकित्सा पदार्थ मिला था। प्रोफेसर चार्ल्स मिसाइल ने उन इलाकों को दौर किया था जहाँ ज़मीन पर छोटे छोटे बुलबुले उठ रहे थे और ये चीज़ काफ़ी चिपचिपे थे। प्रोफेसर ने उन्हें चिपचिपे पदार्थ के सैंपल इकट्ठा किए और वापस कॉलेज में लौट जाए। उन्होंने इस पदार्थ की काफ़ी दिनों तक रिसर्च की और उसे रिफाइन करने में कामयाबी हासिल कर ली। कच्चे तेल की खोज को रिसर्च के दौरान ही प्रोफेसर जॉर्ज को पता चला कि वह चिकना पदार्थ ज्वलनशील है, इसका इस्तेमाल लैंप जलाने वाले ईंधन के रूप में किया जा सकता है। इतना ही नहीं, प्रोफेसर को यकीन था कि Pennsylvania की ज़मीन नीचे ऐसे ज्वलनशील चिकन पदार्थ का भंडार हो सकता था, जो तरल रूप में मौजूद होगा। इस्तेमाल करना इस इंसान के लिए आसान हो सकता था। इसके बाद प्रोफेसर चार्ल्स बेल्स वापस गाँव में पहुँचे ताकि ज़मीन में खुदाई करके तरल ज्वलनशील पदार्थ को प्राप्त किया जा सके। इस काम के लिए प्रोफेसर चार्ल्स ने एडविन रैम के नाम एक शख्स की मदद ली, जो पेशे से कंडक्टर और होटल के क्लर्क की नौकरी भी कर चुका था। एडविन ट्रक के पास सारी नॉलेज थी, जिसकी मदद से Pennsylvania की ज़मीन के ईंधन के लिए खोदा जा सकता था। लेकिन एडविन रैंक अकेले इस काम को अंजाम नहीं दे सकते थे, इसलिए उन्होंने विलियम स्मिथ नाम एक शख्स को संपर्क किया। उन्होंने प्रतिदिन के हिसाब से ढाई डॉलर की दिहाड़ी पर नौकरी पर रख लिया था। विलियम स्मिथ को लोग प्यार से अंकल बिल्ली कहते थे, जो मुख्य रूप से बोरलिंग डार्लिंग पानी के नल को लगाने का काम करते थे।
इनमें अंकल मिली एक्सपीरियंस को अपने काम के लिए यूज़ किया जा सकता था। उन दोनों ने मिलकर प्रोसेसिव के अलग अलग इलाकों के प्राकृतिक तेल के कुएँ की खोज शुरू की, लेकिन काफ़ी दिनों तक खोज करने के बाद उन लोगों के हाथ कुछ नहीं लगा, जिसके बाद वो टाइटस विले नाम एक इलाके में पहुँच और अंकल बिली ने अपने बेटों के साथ इनको ट्रेडिंग शुरू कर दी, जिस ट्रेडिंग के दौरान शुरुआत में ज़मीन तेल की कुछ बूंदें निकली थी, जिससे उन्होंने लोग की उम्मीद के नीचे एक बड़ा तेल का भंडार है, लेकिन ज़मीन में नाइन फीट की खुदाई करने के बाद बड़ा पत्थर बीच आ गया था, जहां खुदाई कर रहे ड्रिलिंग मशीन के पाइप के अटक गया। इस वजह से अंकल मिली और उनके बेटी ड्रिलिंग का काम बीच में ही रोकना पड़ा, जिसके बाद वेदरे की टीम का इंजन लेकर खुदाई वाली जगह पर पहुँच के स्टीम इंजन की मदद से ड्रिलिंग के रास्ते में पत्थर को तोड़ने की कोशिश की थी, जिसके बाद पत्थर टूट गया और खुदाई का एक बार फिर से शुरू हो गया, लेकिन ज़मीन से सात फीट तक खुदाई करने के बावजूद भी नहीं निकला, जिसकी वजह से एडविन अंकल मिली और उनकी बेटी निराश हो गए थे। उस दौर में किसी इस बात पर यकीन नहीं था कि ज़मीन के अंदर कच्चा तेल हो सकता है, जो खुदाई के दौरान पानी की तरह बाहर निकलेगा और लोगों की ज़रूरतों को पूरा करेगा। इसलिए एडविन और अंकल मिली को खुदाई के लिए काम की किसी मदद नहीं मिली, उल्टा लोग उनका मजाक उड़ाते थे। जब खुदाई के दौरान कुछ नहीं निकलता तो एडविन रैंक निराश हो गए और उन्होंने अंकल मिली से कहा कि खुदाई करने के कुछ नहीं मिलेगा। इसके बाद एडविन वापस लौट गए, लेकिन अंकल बिली ने खुदाई का काम जारी रखा। इस बीच 28 अगस्त 1859 को दोपहर को अंकल बिली का बेटा खुदाई का काम कर रहा था। घर में मिली पास एक पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। तब सिक्स आई फीट तक खुदाई हो चुकी थी। इस बीच पाइप में मिट्टी धंस गई, जिसकी वजह से ड्रिलिंग नहीं हो पा रही थी। अली के बेटे पाइप को ज़मीन से बाहर निकाला। उसने देखा कि पाइप में मिट्टी एक साथ काले रंग का गाढ़ा और चिकना पदार्थ चिपक जा है। इसके बाद अंकल मिली का बेटा तुरंत उनके पास गया, उन्हें बताया कि तेल मिल गया, लेकिन अंकल बिली को इस बात पर यकीन नहीं हो पा रहा था। विरुद्ध ने अपने बेटे के हाथ पर लगे चिकना पदार्थ को देखा और यकीन हो गया कि तेल मिल गया, जिसके बाद वह बिली और उनके बेटों की पूरी मेहनत के साथ खुदाई शुरू की। घटना के अगले दिन एडविन रेक टाइम को विरल लौटे ताकि वो ड्रिलिंग को काम बंद करवा सके, क्योंकि उस वक्त एक एडमिन यह पता नहीं था कि अंकल बिली का तेल मिल चुका है। लेकिन अब मैंने ड्रिलिंग साइट पर पहुँचे तो वहाँ लोगों की भारी भीड़ को देखकर उनके होश उड़ गए थे। जब उन्होंने करीब जाकर देखा तो बड़े बड़े ड्रम कच्चा तेल भरा हुआ था और मोटेल ज़मीन से निकाला गया था। मिली और उनके बेटे स्टील की सुरक्षा कर रहे थे। इस बीच अंकल मिली नज़र एडविन ट्रैक पर पड़ी थी। उन्होंने एडविन को गले लगा लिया। इलाके में अंकल मिली और उनके बेटे खुदाई काम कर रहे थे। वो टाइटस मिली शहर में लगभग 11 किलोमीटर की दूरी पर, लेकिन कच्चे तेल का भंडार मिलने के बाद इस जगह से बसने बिल्कुल भी समय नहीं लगा रहा और कोई लोगों ने खुदाई वाले इलाके आसपास ही ज़मीन को जल्दी जल्दी खरीद लिया। इसके बाद अलग अलग लोगों ने इलाके के खुदाई काम शुरू कर दिया और ज़मीन में निकलने वाले कच्चे तेल यानी काले सोने की बीस डॉलर की प्रति बैरल के हिस्सा साहब से भेजा जाने लगा। साल फाइव तक इलाका होल्ड सिटी के नाम से मशहूर हो चुका था, जहां पचास से ज़्यादा होटल बन गए थे और पंद्रह हज़ार से ज़्यादा लोग इस जगह पर अपना घर बनाकर रहने लगे। शहर की वजह से पूरा अमेरिका ही मशहूर हो गया था, लेकिन साल एक सिक्स एक होल्ड सिटी तेल के कुएँ सूखने लगे और इस वजह से लोगों ने शहर को चूमना शुरू कर दिया था। हालाँकि पिट्ठुओ सिटी प्रकाश में आने के बाद पूरी दुनिया को यह पता चल चुका था कि ज़मीन के अंदर सिर्फ़ पानी ही नहीं, बल्कि इसके अंदर ऐसा प्राकृतिक काला सोना भी भरा है, जो इंसान की धन की ज़रूरत को पूरा कर सकता है। इसके बाद दुनिया भर में अलग अलग देशों में काले सोने की खोज शुरू हो गई, जिसमें मिडल ईस्ट के देशों में सबसे बड़ा तेल भंडार मिला। आज इसी तेल की वजह से मिडिल ईस्ट के देश तरक्की नई सीढ़ी चढ़ रहे हैं। अब आप समझ गए होंगे कि कच्चे तेल को कब और कैसे खोजा गया था, तेल की खोज से पहले लोगों का जीवन कैसा होता था। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।